नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे, मैं पूनम आपके साथ।
शाहरुख खान का एक hand written letter social media पर सामने आया है। यह छह पेज लंबा लेटर है। यह उन्होंने अपने कॉलेज के दिनों में लिखा था। इस लेटर पर कोई डेट नहीं लिखी है, लेकिन रिपोर्ट्स के मुताबिक शाहरुख खान ने लेटर तब लिखा था जब वो कॉलेज के फाइनल ईयर में थे। उन्होंने दिल्ली के हंसराज कॉलेज से ग्रेजुएशन किया था। इस लेटर में शाहरुख खान ने अपने बचपन की बातें लिखी हैं। लेटर में उन्होंने अपने परिवार और स्कूल का जिक्र किया है। शाहरुख ने लेटर में ये भी लिखा है कि उन्हें एक्टिंग करने का ख्याल कैसे आया और उन्होंने एक्टिंग की शुरुआत कैसे की। इस लेटर में शाहरुख खान ने ये भी लिखा है कि उन्हें बचपन में स्पोर्ट्स में काफ़ी इंटरेस्ट था। वो फुटबॉल, क्रिकेट और हॉकी खेलना पसंद करते थे। एक्टिंग के शौक के बारे में बात करते हुए शाहरुख ने लिखा कि स्कूल के दिनों में मुझे एक्टिंग में इंटरेस्ट था। दरअसल मैं बचपन से ही लोगों की नकल उतारने और उनको कॉपी करने में बहुत अच्छा था। मैंने हेमा मालिनी की मिमिक्री करनी शुरू की थी। ग्रेजुएशन तक मैंने देवानंद, राज कपूर, पृथ्वीराज कपूर और राज बब्बर तक की मिमिक्री करनी सीख ली थी। राज बब्बर से याद आया कि मुझे आखिर एक्टिंग में इंटरेस्ट कैसे आया। दिल्ली में और दिल्ली के आसपास मेरे पापा के रेस्टोरेंट चेन थी। शाहरुख खान ने आगे लिखा, मैं इन रेस्टोरेंट के मेस में अक्सर जाया करता था और वहाँ वो लोग जो प्ले परफॉर्म करते थे वो देखा करता था। ये उन दिनों की बात है जब ग्रेट डायरेक्टर इब्राहिम अल्फाजी और राज बब्बर, रोहिणी हट्टंगडी, अजित वाछानी, सुरेखा सिकरी का समय था। इनमें से कई लोग वहाँ एक्टिंग भी करते थे। उस समय मैं शायद नौ या दस साल का था। मैं उर्दू में शायरी लिखा करता था और मेरे गालों पर क्यूट से डिम्पल भी थे। इन चीज़ों की वजह से मुझे इन एक्टर्स डायरेक्टर्स से काफ़ी अटेंशन मिल जाया करता था। शायद उन्हें देखकर ही मैंने ये तय कर लिया था कि मैं उनके जैसा ही बनना चाहता हूँ। शाहरुख खान ने इस लेटर में ये भी लिखा कि उन्हें स्कूल ड्रामा अंधेरी नगरी चौपट राजा में कल्लू बनिया का रोल मिला था और ये उनका पहला एक्टिंग प्रोजेक्ट था।
इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।